नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Atul Srivastava और स्वागत है आपका NEXUS GS में। जब से इलाहाबाद highcourt का Ro/Aro का फॉर्म आया है तब से लगातार मैसेजेस आ रहे हैं। इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आए, जैसे निगेटिव मार्किंग है क्या, क्या हम इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, तरह तरह के क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, आप लोगों के दिमाग में। तो मैं कोशिश करूंगा कि एक वीडियो में इन सारे प्रश्नों के उत्तर आप लोगों को दे दिया जाए। तो सबसे पहले तो मैं बात करना चाहूँगा, फॉर्म आ चुके हैं, फॉर्म ऑनलाइन है, आप सभी लोग फिल कर सकते हैं इसको, ठीक है। अब दूसरी चीज़, पोस्ट कितनी है, तो 396 है, मतलब 396 पोस्ट हैं। तो इलाहाबाद highcourt समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए 396 पदों के लिए अधिसूचना को रिलीज़ किया गया है, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट चीज़ पे आ जाते हैं, और क्या है इसमें, तो चयन की प्रक्रिया क्या होगी, एक चरण है लिखित परीक्षा होगी और दूसरा होता है कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा अगर आप पास हो जाते हैं तो। दोनों पदों के लिए जो परीक्षा पैटर्न होगा वो उसके लिए बारे में अगर हम लोग बात करें तो ऑब्जेक्टिव आपके क्वेश्चंस होते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे और इस परीक्षा में आपका कुल 200 प्रश्न का संकलन होगा, करीब 200 अंकों के होंगे। 3 घंटे का आपको समय दिया जाएगा, 180 मिनट वही होता है। इस परीक्षा में जो निगेटिव मार्किंग है उसका प्रावधान नहीं है, मतलब नकारात्मक अंक का प्रावधान नहीं है। और एक चीज़ और समझ लीजिएगा, नॉर्मली लोगों को नहीं पता रहता है तो पूरी चीज़ें पढ़ के जाना रहता है हमेशा। लिखित परीक्षा के तुरंत 15 मिनट बाद आपको कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम के लिए बुलाया जाएगा, जो कि 50 अंक का होगा, जिसमें आपको उत्तीर्ण होना आवश्यक है, मतलब पास होना आवश्यक है। इस परीक्षा में अगर पास नहीं होते हैं तो आपने जो पहला पेपर है उसमें कुछ भी किया हो उससे कोई मतलब नहीं है, कुल मिला के इस परीक्षा में आपको पास होना है। तो वैसे जहाँ तक मुझे लगता है कि बाहर ही आपको नहीं जाने देंगे, वहीं पे आपको बैठा के रखा जाएगा, उसके 15 मिनट बाद आपका पेपर हो जाएगा इसका भी, ठीक है। तो लिखित परीक्षा जो होगी वो 200 अंक की होगी और टाइम पीरियड जो होगा वो 3 घंटे का होगा और कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट जो होगा वो 50 अंक का होगा, 20 मिनट का समय आपको दिया जाएगा। अब हम लोग बात, बात आते, बात पे आ जाते हैं syllabus के बारे में। syllabus में क्या-क्या है, सिंपल सा syllabus होता है हमेशा की तरह। लास्ट ईयर आपका संभव जैन साहब ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था और ट्वेल्थ रैंक हासिल की थी सहायक समीक्षा अधिकारी में। वर्तमान में फ़िलहाल 2019 बैच के समक्ष नायब तहसीलदार के पद पर चयनित हैं संभव जैन जी। लेकिन एक स्ट्रगल होता है, लगातार आप मेहनत करते हैं उसके बाद ही आपको एक बड़ा मुकाम हासिल होता है। खैर, सहायक समीक्षा अधिकारी के पद पर इन्होंने मुझे लग रहा है 2 साल काम किया है।
चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं जो आपका पेपर होगा उसके बारे में। तो सबसे पहला पॉइंट है सामान्य विज्ञान, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की वर्तमान घटनाएँ, भारतीय और विश्व भूगोल, भारत का इतिहास, भारतीय संस्कृति, सामान्य मानसिक क्षमता, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक संस्थान, खेल, भारतीय राजनीति और भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारत में आर्थिक विकास, जनरल इंटेलिजेंस, भारतीय राजनीति, शासन, संवैधानिक मुद्दे, सार्वजनिक नीति, जनरल एप्टीट्यूड, ये आपका आरओ में ही पूछा जाएगा। करंट अफेयर्स, अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय और क्षेत्रीय, उत्तर प्रदेश विशेष बहुत पूछा जाता है, विविध प्रश्न होते हैं। फिर आ जाता है कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन, कंप्यूटर का इतिहास, इंटरनेट का उपयोग, operating system, MS PowerPoint प्रस्तुति, MS Excel, spreadsheet, computer software, word processing, MS Word, ये सारे के सारे क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो जो आपका लिखित पेपर होगा वो भी आपका फ़िलहाल ऑब्जेक्टिव होगा। तो इसमें आपको जो परीक्षा होगी उसके लिखित परीक्षा के पंद्रह मिनट बाद बुलाया जाएगा। तो कुल पचास अंकों की होगी ये परीक्षा और पास करना उत्तीर्ण है। हाँ, इसमें उत्तीर्ण होने के लिए आपको 500 शब्दों को 20 मिनट में टाइप करना होगा। तो एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि इस परीक्षा में जो प्रश्नों का प्रकार होगा वो कैसा होगा। तो ऑब्वियस सी बात है, मैंने पहले भी क्लियर किया, ऑब्जेक्टिव होंगे। इस परीक्षा में कुल कितने प्रश्न पूछे जाएंगे, तो 200 पूछे, पूछे जाएंगे और टाइम होगा तीन घंटे का। क्या इस परीक्षा में नकारात्मक अंकन का प्रावधान है? नहीं, इस परीक्षा में नेगेटिव अंकन का प्रावधान नहीं है। फिर इस syllabus को देखकर आपको ये लगता होगा या समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी दोनों का syllabus तो सेम है। जी नहीं, समीक्षा अधिकारी आरओ में जनरल एप्टीट्यूड और सहायक समीक्षा अधिकारी एआरओ में जनरल इंटेलिजेंस दिया गया है। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, क्या दूसरे प्रश्न पत्र के अंकों को जोड़कर मेधा सूची तैयार की जाएगी? तो ऐसा नहीं होगा, दूसरे प्रश्न पत्र के अंकों को जोड़कर मेधा सूची तैयार नहीं की जाएगी। दूसरा प्रश्न पत्र जो है उसको बस पास करना है, ठीक। तो I think ये चीज़ आप लोग समझ गए होंगे। और NEXUS GS की तरफ से इसकी, इसके लिए एक बैच रिलीज़ किया जा रहा है और एक या दो दिन के अंदर, मतलब इसी वीक में आपको जो बैच है उससे रिलेटेड सारी की सारी इन्फॉर्मेशन हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। जिसने भी हमारा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो गूगल पर लिख लीजिए NEXUS GS telegram, आपको मिल जाएगा। और NEXUS GS के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए टेलीग्राम चैनल पर ही सर्च करेंगे NEXUS GS, तभी मिल जाएगा। फिलहाल इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। Thank you so much.